Hello class ninth, welcome in AK Study. मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे चैप्टर नंबर एट यानी quadrilaterals के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पार्ट नंबर टू। पार्ट वन में इससे पहले अपलोड कर चुका हूं, तो अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं तो आप AK Study को फॉलो कर सकते हैं इंस्टा पे। इसके अलावा अगर आप में से किसी को लगता है कि उसकी तैयारी अच्छे से नहीं हो पाई है Term 2 की, तो यहाँ पे आपके लिए एक मास्टर क्रैश कोर्स बनाया मैंने। ये आपको वेबसाइट www.akstudy.in पे मिल जाएगा। लिंक मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, वहाँ से भी आप इसको ले सकते हो। इस क्रैश कोर्स में Term 2 में जितने भी Chapters आ रहे हैं सबको मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है और हर एक लेक्चर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो अगर आपको सही लगता है तो आप ये क्रैश कोर्स ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। यहाँ पर देखो जो पहला क्वेश्चन है इसमें बोला गया है show that bisectors of angles of a parallelogram form a rectangle. मतलब हमें ये शो करना है कि किसी पैरेललोग्राम के जो एंगल बाइसेक्टर होंगे वो एक रेक्टेंगल फॉर्म करेंगे। क्या मतलब है, देखो मान लो कि ए बी सी डी जो है वो एक पैरेललोग्राम है और जो एंगल ए है इसका बाइसेक्टर है ए पी, जो एंगल बी है इसका बाइसेक्टर है ये बी पी, और जो एंगल सी है इसका बाइसेक्टर है सी आर, और जो ये एंगल डी है इसका बाइसेक्टर है। तो अब देखो जो ये चारों एंगल बाइसेक्टर हैं, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, ये बीच में ठीक है एक Quadrilateral बना रहे हैं पी क्यू आर एस। हमें इसी पी क्यू आर एस को रेक्टेंगल दिखाना है, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले हमें गिवन लिखना होता है। तो गिवन क्या है, गिवन है कि ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, ठीक है, मतलब ये एक पैरेललोग्राम है ऐसा हमें क्वेश्चन में बताया गया है। उसके बाद हमें क्या गिवन है, इसके बाइसेक्टर्स। तो देखो जो ए पी है वो बाइसेक्टर है एंगल ए का, ठीक है, जैसे कि मैंने अभी बताया एंगल ए का बाइसेक्टर है ए पी, और जो बी पी है वो बाइसेक्टर है एंगल बी का। यहाँ पे देखो ये रहा एंगल बी, इसका बाइसेक्टर है बी पी। इसी तरह से सी आर बाइसेक्टर है एंगल सी का और डी आर बाइसेक्टर है एंगल डी का, ठीक। और ये चारों एंगल बाइसेक्टर जो हैं ये फॉर्म करते हैं quadrilateral P Q R S, ठीक है, ये रहा। हमें क्या दिखाना है, हमें शो करना है कि यही जो पी क्यू आर एस ये फॉर्म कर रहे हैं ये एक रेक्टेंगल है, ठीक। तो इसको हम कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे क्योंकि ये एक पैरेललोग्राम है तो हम बोल सकते हैं कि ये पूरा एंगल ए और ये पूरा एंगल बी अगर हम ऐड करें तो 180 आना चाहिए। तो मैंने लिखा angle A plus angle B कितने के बराबर होगा, 180 के बराबर होगा। 180 के बराबर क्यों होगा, क्योंकि जो सम होता है एडजेसेंट एंगल्स का किसी पैरेललोग्राम के वो 180 होता है, ठीक है भाई। देखो पैरेललोग्राम की ये साइडें पैरेलल होंगी, तो ये हो गई ट्रांसवर्सल, तो ये एंगल और ये एंगल वैसे भी को इंटीरियर एंगल हो जाएंगे, तो इनका सम कितना आएगा 180। इसीलिए हम कहते हैं कि जो पैरेललोग्राम के एडजेसेंट एंगल हैं, साथ साथ वाले एंगल हैं, इनका सम आता है 180। तो यहाँ से एंगल ए और एंगल बी कितना हो गया, 180 हो गया। अब देखो इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे A plus B equal to one eighty आ गया, सबको 2 से डिवाइड कर दो। तो ए को 2 से डिवाइड किया ए बाई टू, बी को 2 से डिवाइड किया angle B by two, one eighty को 2 से डिवाइड किया one eighty divide by two. अब देखो ऐसे डिवाइड करने से क्या फ़ायदा होगा, देखो ये है एंगल ए, ये है इसका बाइसेक्टर। बाइसेक्टर का क्या मतलब हुआ कि ये वाला टुकड़ा इस वाले टुकड़े के बराबर हो गया, तो मतलब ये इतना जो है इस पूरे ए का आधा है, ये भी जो है ये पूरे ए का आधा है, ठीक है। फिलहाल अभी मुझे इधर वाले टुकड़े से मतलब है, तो इसको मैं एक नाम दे देता हूँ, ठीक है। मैंने इसको नाम दिया एंगल 1, सिर्फ इतने की बात कर रहा हूँ मैं, इतने को मैंने एंगल 1 नाम दे दिया। इसी तरह से ये चीज़ क्या है, इस पूरे का बाइसेक्टर, मतलब ये इस पूरे बी का हाफ है, ये भी इस पूरे बी का हाफ है, लेकिन मुझे अभी सिर्फ इतने से मतलब है, तो मैं इधर वाले को एक नाम दे रहा हूँ एंगल 2। तो यहाँ से आपको नज़र आ रहा होगा एंगल 2 बी का हाफ है, एंगल 1 ए का हाफ है। तो यहाँ पे ए के हाफ को मैंने लिख दिया एंगल 1 और बी के हाफ को लिख दिया एंगल 2। फिर से आप देख लो, जो ए है उसका हाफ है एंगल 1 और जो बी है उसका हाफ है एंगल 2, ठीक है। तो यहाँ से आ गया और 180 डिवाइड बाई 2 हो गया 90, तो मतलब 1 प्लस 2 90 आ गया। अब एक बात आप देखो, यहाँ पे 1 और 2 को जोड़ के 90 आ रहा है। अगर मैं इस ट्रायंगल को देखूं तो इस ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 होगा, क्योंकि हमें ट्रायंगल की एंगल सम प्रॉपर्टी पता है। तो मतलब ये वाला एंगल 1 प्लस में ये वाला एंगल 2 प्लस में ये वाला एंगल यानी कि ए पी बी, इन तीनों को जोड़ के 180 आना चाहिए। तो मैंने बोला in triangle A P B, figure ऊपर चली गई तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे बना देता हूँ फिगर। देखो इसको मैं बोल रहा था एंगल 1, इसको मैं बोल रहा था एंगल 2। तो मैंने क्या किया, मैंने इस वाले ट्रायंगल में ये एंगल 1, एंगल 2 और ये वाला एंगल ए पी बी, इन तीनों को जोड़ा तो कितना आना चाहिए 180। क्यों? क्योंकि किसी ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 होता है। इसको हम शॉर्ट में बोल सकते हैं angle sum property of a triangle का यूज़ किया मैंने यहाँ पे। अब क्या होगा, एंगल 1 एंड 2 को जोड़ के कितना आ रहा है वो तो मुझे पता है 90 आ रहा है। तो यहाँ से 1 प्लस 2 की जगह 90 लिख सकता हूँ, ए पी बी की जगह ए पी बी रहने दो। ये जो 90 है इधर माइनस में जाएगा, 180 में से 90 माइनस करोगे 90 आ जाएगा। तो यहाँ से ए पी बी कौन सा एंगल है, A P B, A P B यानी कि ये वाला एंगल तो 90 प्रूफ हो गया भाई, ठीक है। ये एंगल कितना आ गया, 90 आ गया, ठीक। जैसे ये ए पी बी 90 आया है, ऐसे ही अगर आप इस ट्रायंगल में लोगे, देखो इस ट्रायंगल में, ठीक है, ये जो होगा डी का आधा है, ये सी का आधा है, तो उस तरह से ये भी 90 प्रूफ हो जाएगा बिल्कुल सेम तरीके से। तो हम बोल सकते हैं सेम एज जैसे ये पी नाइन्टी आया वैसे ये आर नाइन्टी आएगा इस वाले ट्रायंगल में।
ठीक है, तो same as D R C, D R C दिख रहा है आपको, डी आर सी यानी कि ये वाला 90 हो जाएगा। जिसको समझ में नहीं आया एक बार और समझाता हूँ। जैसे हमने नीचे किया ऐसे ही देखो, इतना पूरे डी का हाफ है, इतना पूरे सी का हाफ है, डी और सी जोड़ के भी 180 आएगा, ये भी एडजेसेंट एंगल है, तो मतलब ये प्लस ये 90 हो जाएगा, जैसे हमने नीचे किया था। अब इस ट्रायंगल में तीनों को जोड़ के फिर से 180, तो ये दोनों तो 90 हो गए जुड़ के, तो ये भी तो 90 बचा ना। तो मतलब जैसा नीचे वाला हिस्सा है वैसा ही ये वाला हिस्सा है, तो हमें दो बार नहीं करना, हम सेम एज लिख के सीधा इसको 90 लिख सकते हैं। तो मतलब देखो ये 90 प्रूफ हो चुका है इक्वेशन 1 से, ये 90 प्रूफ हो गया इक्वेशन 2 में, ठीक है। तो दो तो 90 आ गए, ठीक है, ये और ये 90 आ गए। अब देखो अगर किसी क्वाड्रिलेटरल में आमने सामने के यानी अपोजिट एंगल 90 90 हैं तो पक्की बात है रेक्टेंगल ही बनता है, क्योंकि इन दोनों को भी 90 ही होना पड़ेगा, ठीक है। बट ऐसी थ्योरम हमने कोई पढ़ी नहीं है, तो हम इस थ्योरम का ऐसे यूज़ नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, हम बाकी दोनों को भी 90 प्रूफ कर देंगे ताकि चारों ही 90 हो जाए, तब तो पक्का ये रेक्टेंगल होगा, ठीक है ना। हालांकि ज़रूरत नहीं है वैसे, ठीक है। अपोजिट एंगल अगर 90 आ जाए, मतलब सामने सामने वाला, तो बाकी दोनों को भी 90 ही होना पड़ेगा अगर क्वाड्रिलेटरल बनाओगे तो। क्यों होना पड़ेगा वो समझा देता हूँ, बाकी मैं चारों को प्रूफ कर दूंगा। देखो भाई ये अगर 90 होगा तो ऐसे सीधी सीधी लाइन जाएगी, ये 90 होगा तो सीधी सीधी जाएगी, तो इसको ऐसे बढ़ाओगे, इसको ऐसे बढ़ाओगे तो यहाँ भी बिल्कुल सीधा सीधा मिलेंगे ये, इसको ऐसे बढ़ाओगे, इसको ऐसे बढ़ाओगे, यहाँ भी बिल्कुल सीधा सीधा ही मिलेंगे। बट फिर से बोल रहा हूँ ऐसी थ्योरम हमने नहीं पढ़ी है, इसलिए मैं इसको और इसको भी प्रूव करके दिखा देता हूँ। फिलहाल आपको यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो अब हम क्या करेंगे, इसको 90 प्रूव करेंगे। यहाँ नीचे जगह नहीं है तो अगले पेज पे चलते हैं, ठीक है। फिर से मैंने फिगर देखो यहाँ बना रखी है। अब मैं इसको 90 कैसे प्रूव कर सकता हूँ, देखो सिंपल सा है। मैं क्या करूँगा, मैं इसको बोल दूंगा एंगल 3 और इसको बोल दूंगा एंगल 4, ठीक है ना, क्योंकि उससे अलग है तो हम सेम एज नहीं लिखेंगे। तो यहाँ से क्या होगा, देखो मैं बोल सकता हूँ इस बार एंगल ए और एंगल डी 180, ठीक है, एडजेसेंट एंगल का सम 180 होता है। ए को डिवाइड किया 2 से, डी को डिवाइड किया 2 से। इस बार ए का आधा लेना है तो इस बार हम ये ऊपर वाला हाफ लेंगे यानी कि एंगल 3, और डी का हाफ क्या हो जाएगा एंगल 4, तो 3 प्लस 4 आ गया 90। तो इन ट्रायंगल डी एस ए देखो, अब डी एस ए यानी इसमें देखो, इसमें क्या होगा, ये एंगल 4, ये एंगल 3 और ये वाला एंगल, ठीक है, यानी कि angle D S A, 3 4 और डी एस ए 180 होगा। Angle sum property of triangle फिर से 3 और 4 तो अपने पास 90 है, 90 लिख दो, 90 जाएगा माइनस में तो 180 माइनस 90, 90 बचेगा, तो डी एस ए की वैल्यू आ गई 90। डी एस ए देखो क्या है, इधर वाला एंगल है, इसीलिए सेम एज नहीं लिखा था मैंने, ठीक है ना, जबकि हमें इधर वाले को प्रूव करना था, तो मतलब इसमें थोड़े से स्टेप अलग थे, इसीलिए सेम एज नहीं लिखा था। तो देखो जैसे ही डी एस ए ये 90 आ गया, अपने को तो ये 90 प्रूफ करना है, तो यार ये तो वर्टिकली अपोजिट एंगल है, ये वाला ये वाला वर्टिकली अपोजिट है, तो मैं बोलूँगा कि भाई जो ये वाला यानी पी एस आर ये बराबर होगा इस वाले के यानी डी एस आर के, तो यानी एंगल पी एस आर बराबर angle D S A, D S R नहीं डी एस ए के, ठीक है, क्यों, वर्टिकली अपोजिट एंगल है। अब जैसे ही पी एस आर 90 आया, ठीक है, इसके सामने वाला यानी कि पी क्यू आर सेम है, सेम तरीके से आ जाएगा 90। कैसे, पहले आप इसमें इसमें करोगे तो ये 90 हो जाएगा, अब वर्टिकली अपोजिट ये बराबर, मतलब इसके स्टेप जो होंगे इसको प्रूव करने के वो इसके जैसे होंगे, तो हम यहाँ सेम एज बोल सकते हैं। तो सेम एज जैसे ये पी एस आर 90 हुआ वैसे ही पी क्यू आर यानी ये भी 90 हो गया। अब हम क्या बोलेंगे कि भाई यहाँ से देखो पी क्यू आर यानी ये वाला 90 और पी एस आर यानी ये वाला 90, और ये दोनों तो 90 हमने पहले प्रूव कर दिए थे इक्वेशन 1 एंड 2 में। तो 1 2, ठीक है, ये 90 90 और 3 4, इसमें ये 90 90, तो हम बोलेंगे फ्रॉम 1 2 3 4 जो क्वाड्रिलेटरल पी क्यू आर एस है, हम देख सकते हैं कि इसका ईच एंगल ही 90 प्रूफ हो चुका है। हर एक एंगल 90 प्रूफ हुआ है, मतलब पी क्यू आर एस क्या होगा, एक रेक्टेंगल होगा। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। कहीं कुछ कंफ्यूजन रहती है तो वीडियो को पॉज करके थोड़ा देर सोचो, ठीक है, एक बार और बैक करके देख लो, समझ में आ जाएगा। ज़्यादा कुछ हाई फाई नहीं है इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन है आपकी NCERT का एग्जाम्पल नंबर 6, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक। इसमें क्या बोला गया, A B C D is a parallelogram in which P and Q are mid points of the opposite sides A B and C D. पहले इतना समझते हैं, बोला गया ए बी सी डी है ना, ये क्या है, एक पैरेललोग्राम है। उसके बाद पी और क्यू मिड पॉइंट्स हैं, ठीक है ना। पी जो है देखो ए बी का मिड पॉइंट है, क्यू जो है वो सी डी का मिड पॉइंट है। इतना समझ में आ गया। इसके बाद बोला गया if A Q intersect D P at S, आप यहाँ देखो ए क्यू डी पी को एस पे इंटरसेक्ट करता है, कहाँ इंटरसेक्ट करता है, एस पे। ये रहा ए क्यू, ये रहा डी पी, और जहाँ काटा उस पॉइंट का नाम एस हो गया, ठीक है। इसके बाद बोला गया B Q intersect C P at R, तो बी क्यू देखो कहाँ पे है, ये रहा बी क्यू, सी पी ये रहा, बी क्यू और सी पी ने कहाँ इंटरसेक्ट किया, यहाँ पे, इस पॉइंट का नाम क्या है, आर, ठीक है। इतना बताया गया है, हमें ये तीनों चीजें प्रूव करनी है, ठीक है। तो गिवन में हम लिख देंगे जो हमें गिवन है, ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, ये बड़ा वाला, ये हमें गिवन है। पी जो है वो मिड पॉइंट है ए बी का, देखो पी जो है ए बी का मिड पॉइंट है, ये भी गिवन है। क्यू जो है वो मिड पॉइंट है डी सी का, क्यू जो है डी सी का, ठीक है। इसके बाद जो टू प्रूव में तीन चीज़ें मैंने यहाँ कॉपी कर लिया, क्या क्या प्रूव करना है समझते हैं। पहले पार्ट में प्रूव करना है ए पी सी क्यू एक पैरेललोग्राम है, ए पी सी क्यू यानी ये एक पैरेललोग्राम दिखाना है पहले पार्ट में। दूसरे पार्ट में हमें शो करना है डी पी बी क्यू एक पैरेललोग्राम है, डी पी बी क्यू कहाँ है भाई, डी पी बी क्यू, ये भी एक पैरेललोग्राम शो करना है। उसके बाद क्या करना है थर्ड पार्ट में, P S Q R is a parallelogram, P S Q R ये भी एक पैरेललोग्राम दिखाना है।
तो चलिए शुरू करते हैं इसके पहले हिस्से से, जिसमें ए पी सी क्यू को हमें पैरेललोग्राम प्रूव करना है। अब देखो यहाँ पे जगह नहीं है तो सेम चीज़ मैंने यहाँ पे बना रखी है फिगर, ठीक है। ए पी सी क्यू में आपको देखना है क्योंकि हम पहले हिस्से को पहले प्रूव करेंगे। मैं हाईलाइट कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि आपको ज़्यादा समझ में आए। ए पी सी क्यू इस वाले की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। अब देखो इसको हम कैसे कर सकते हैं, अपने को पता है ए बी सी डी पूरा पैरेललोग्राम है, तो अगर ये पूरा पैरेललोग्राम है तो मतलब इस पैरेललोग्राम की जो अपोजिट साइड है ए बी और सी डी ये आपस में बराबर होंगी, क्योंकि पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड्स बराबर होती हैं। तो मैंने लिखा ए पी बराबर C D opposite sides of parallelogram. अब आपके दिमाग में आ सकता है यार हमें तो इसको देखना था, हम ये पूरी साइड क्यों ले रहे हैं, क्योंकि जो ये साइड है ना इतनी, ये पूरी की हाफ है, और जो ये साइड है ना पूरी की हाफ है, ठीक है। कहने का मतलब क्या, देखो जो P है वो मिड पॉइंट है ए बी का, तो अगर P mid point है तो जो ए पी होगा पूरे ए बी का आधा होगा, और जो Q है वो सी डी का मिड पॉइंट है, तो मतलब जो सी क्यू होगा वो इस पूरे का हाफ होगा। तो अगर ये पूरी पूरी साइड बराबर है तो इसका मतलब है दोनों के हाफ भी आपस में बराबर होंगे। तो मैंने लिख दिया ए बी बराबर सी डी था, तो ए बी का हाफ बराबर होगा सी डी के हाफ के। अब देखो ए बी का हाफ है क्या, ए बी पूरा, ए बी का हाफ क्या है ए पी, तो ए बी के हाफ के नीचे मैंने ए पी लिख दिया। अब आपके दिमाग में आएगा यार ए बी का हाफ तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो हम वो लिखेंगे जिससे हमारा मतलब है। देखो अभी हम बात कर रहे हैं इसकी, ठीक है, तो सही बात है कि इस पूरे का हाफ तो ये भी है, इस पूरे का हाफ ये भी है, लेकिन अभी हमारा काम इससे चलेगा, ठीक है। तो ए बी का हाफ मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे ए पी। इसी तरह से इस पूरे का हाफ यानी सी डी का हाफ मैंने लिख दिया सी क्यू, इसको इक्वेशन वन बोल दिया। इसी तरह से जैसे हमने इन दोनों साइड को बराबर लिखा था, वैसे ही ये दोनों साइड पैरेलल भी तो होंगी, पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड पैरेलल भी होती हैं। तो मैंने लिखा ए बी और ये सी डी आपस में क्या हैं, पैरेलल हैं। क्यों हैं, opposite side of parallelogram parallel होती हैं। तो अगर ये पूरी की पूरी साइड ही पैरेलल हैं तो इनका हाफ भी तो पैरेलल होगा, तो मतलब ए बी का हाफ जो होगा वो भी सी डी के हाफ के पैरेलल होगा। तो अब ए बी का हाफ मतलब ए पी और इसका हाफ मतलब वही सी क्यू, ठीक है। तो ए बी का हाफ ए पी, इसका हाफ सी क्यू आपस में पैरेलल। इसको मैंने नाम दे दिया सेकंड स्टेटमेंट है, ठीक है, इक्वेशन नहीं है, ये स्टेटमेंट है बस, क्योंकि यहाँ पे इक्वल का साइन नहीं है। तो अब देखो अगर हम इस पहले को देखें तो ए पी और सी क्यू आपस में बराबर हैं, और अगर हम इसको देखें तो यही सेम ए पी और सी क्यू आपस में पैरेलल भी हैं। मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि अगर अपने पास कोई, कोई एक क्वाड्रिलेटरल है, उसकी कोई एक अपोजिट साइड आपस में बराबर भी हो और वही अपोजिट साइड आपस में पैरेलल भी हो, तो मतलब ये एक पैरेललोग्राम ही बनेगा। तो मतलब हम बोल सकते हैं फ्रॉम वन एंड टू A P C Q is a parallelogram. तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं from 1 and 2 A P C Q is a parallelogram, ठीक है। अब देखो जैसे ही ए पी सी क्यू एक पैरेललोग्राम हो गया, हम बोल सकते हैं कि जो अपना सेकंड हिस्सा है यानी कि डी पी बी क्यू, ये भी ऐसे ही हो जाएगा। देखो डी पी बी क्यू है कहाँ पहले, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा। डी पी बी क्यू यानी कि इसकी बात की जा रही है, ठीक है। तो जैसे पहला हिस्सा हुआ वैसे ही हो जाएगा, बिल्कुल सेम एज, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, सेम स्टेप आएंगे। तो जब बिल्कुल सेम स्टेप हो तो हम सेम एज लिख के सीधा रिजल्ट लिख सकते हैं। तो मैंने सेम एज लिखा, same as D P B Q, वो फिगर ऊपर चली गई, तो यहाँ देखो D P B Q is a parallelogram, ठीक है, ये भी हो गया। अब थर्ड की बात करते हैं। थर्ड पार्ट में अपने को पी एस क्यू आर, ठीक है, को हमें क्या करना है, पी एस क्यू आर को हमें पैरेललोग्राम दिखाना है। तो हम क्या करेंगे, देखो पहले आप देखो पी एस क्यू आर कहाँ है, पी एस क्यू आर ये रहा, ठीक है, इसको पैरेललोग्राम दिखाना है। तो कैसे दिखा सकते हैं, देखो हम सीधा लिखेंगे कि भाई जो पी एस है वो क्यू आर के पैरेलल है। पी एस देखो ये रहा, क्यू आर देखो ये रहा। अच्छा ये पैरेलल कैसे पता लगा हमें, क्योंकि अभी हमने देखा था डी पी बी क्यू एक पैरेललोग्राम प्रूफ हुआ सेकंड पार्ट में। तो अगर डी पी बी क्यू ये पूरा ही पैरेललोग्राम है तो ये पी एस उसी का तो टुकड़ा है और ये भी उसी का टुकड़ा है, तो मतलब इतना इतने के भी पैरेलल होगा। इसी तरह से हम लिखेंगे क्यू एस पी आर के पैरेलल है, क्यू एस पी आर ये भी पैरेलल है। ये कैसे पता लगा, क्योंकि हम इस पूरे को पैरेललोग्राम प्रूफ कर चुके हैं, मतलब ए पी सी क्यू को हम पैरेललोग्राम प्रूफ कर चुके हैं। तो भाई इसी ए पी सी क्यू की ये साइड पूरी इस पूरी के पैरेलल है, तो उसका ये टुकड़ा भी तो पैरेलल होगा, ठीक है। तो अब अगर हम देखें इसमें, तो यहाँ पर देखो पी एस क्यू आर के पैरेलल आ गया, यानी कि ये इसके पैरेलल आ गया, क्यू एस पी आर के पैरेलल आ गया, यानी कि ये इसके पैरेलल आ गया। दोनों अपोजिट जोड़े पैरेलल हैं, तो हम बोल सकते हैं फ्रॉम थर्ड एंड फोर्थ, क्योंकि दोनों ही अपोजिट पेयर साइड्स के पैरेलल आ रहे हैं, तो पी क्यू आर एस जो बनेगा वो एक पैरेललोग्राम होगा। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। Thanks for watching.